आज हम बोट जो कि है boat Rockerz two fifty five और noise tune elite को रिव्यू देने वाले हैं, कंपैरिजन करने वाले हैं कि कौन सा आपको खरीदना चाहिए। तो ठीक है गाइस, ये रहा, पहले पहले noise को साइड पर रखते हैं। ये है boat boat Rockerz two fifty five. इसका बिल्ड मटेरियल अच्छा है और बोट आपको एक साल का वारंटी भी देता है अगर कुछ खराबी हो उसमें। यहाँ पे आप मैग्नेटिक के साथ वो आएगा और लगभग सही है बिल्ड क्वालिटी क्वालिटी वगैरह, लेकिन इसको ये लंबा थोड़ा है ज़्यादा, तो आपको पहनने में जब पहनोगे तो थोड़ा सा डिफिकल्टी महसूस होगा। तो अभी इसको साइड में रखते हैं। ये noise noise का ट्यून एलिट, दोस्तों ये मैं आज ही ऑर्डर किया हूँ। तो देखिए ये आता है एक ब्रांड न्यू noise यहाँ पे अच्छा फिनिशिंग के साथ, लेकिन ये आप देख सकते हैं बिल्ड क्वालिटी जो है वो थोड़ा बोट से, मतलब थोड़ा ज़्यादा नहीं, थोड़ा बोलेंगे हम कि घट रहा है। और देखेंगे वायर भी बहुत पतले हैं, ठीक है, लेकिन आप जब इसको पहनोगे तो ये बहुत कंफर्टेबल है, बहुत ही कंफर्टेबल है। इसमें भी है प्लस बटन और माइनस बटन, जो आपको ये गाना फॉरवर्ड या बैक लेने में मदद कर सकता है, जो भी बोर्ड में भी सेम टू सेम है। देखिए सेम टू सेम, यहाँ पे आपको माइक दे रखा है और बोर्ड में भी इस साइड माइक दे रखा है। तो गाइस हम बोलेंगे कि बिल्ड क्वालिटी में बोट अच्छा है noise से। तो गाइस आपको कौन सा खरीदना चाहिए? देखिए गाना दोनों में सही चल रहा है। ये अप टू आपको सिक्स आवर लिखा है, लेकिन लगभग सात आठ घंटे तो चल जाता है और वो बहुत होता है। और इसमें नौ घंटे लिखे हैं जो कि एग्जैक्टली नौ से दस घंटे चलते हैं। और इसमें आपको ये वाला फीचर भी देता है कि आप छोटा और बड़ा कर सकते हैं, जो आपको चलने में आसानी है, जब दौड़ते वक्त ये आपको यूज अच्छा है, लेकिन यहाँ पे आपको नहीं मिलता। तो लेकिन दोनों में बिल्ड क्वालिटी अच्छा है। और बोट का जब सेल में आता है ये हजार रुपए में मिल जाता है और ये आपको ग्यारह सौ में मिल जाएगा। और
देखो आप देखो कि यूट्यूब में boat Rockerz two fifty five का सारे बहुत सारे वीडियोस मिल जाएंगे, लेकिन noise tune elite के बहुत कम मिलते हैं, क्योंकि मार्केट में वो अभी लॉन्च हुआ है और बहुत कम ही मतलब मतलब लोग ले पाते हैं उसको, क्योंकि उसका आइटम जल्दी सोल्ड आउट हो जाता है। तो दोस्तों आप अगर स्टूडेंट हो और थोड़ा यूनिक दिखना चाहते हो लोगों से कि हाँ सारे तो boat Rockerz यूज़ करते हैं, तो आप noise elite ट्यून ही खरीदे। वो बहुत क्लासिक और ग्लोसी लुक है, फिनिश है और ऑडियो क्वालिटी बहुत सही है। तो गाइस मैं ये आपको रिकमेंड करूँगा कि noise elite ट्यून ही खरीदे। अगर आपको अच्छा लगा तो please like and share and subscribe. Thank you.